नमस्कार, आप सभी का अगेंस्ट करप्शन 99 में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग सूचना के अधिकार अधिनियम 2005 के तहत किस प्रकार हम लोग किसी भी आयोग या किसी भी कार्यालय में हो रहे भ्रष्टाचार का खुलासा कर सकते हैं, इसके बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। मैंने तीन दिन पहले ही बिहार मानवाधिकार आयोग में प्रथम अपील कैसे करेंगे, इसके बारे में वीडियो बनाया था, आप लोग अवश्य देखे होंगे। तो उसी आयोग में प्रथम अपील पदाधिकारी सह पुलिस अधीक्षक मानवाधिकार आयोग द्वारा प्रथम अपील में आदेश पारित हुआ है, जिसकी कॉपी आप लोगों के समक्ष सामने है। इसमें भी भ्रष्टाचार हुआ है, आप लोग अवश्य ध्यानपूर्वक देखें। मैं आपको प्रूफ के साथ हर चीज़ दिखाने जा रहा हूँ। आप लोग इसे अवश्य बिना स्किप किए हुए देखेंगे, क्योंकि आप लोगों के साथ भी ऐसा हो सकता है या किसी भी नागरिक के साथ यदि ऐसा होता है तो उसके खिलाफ हम लोग कैसे एकजुट होकर लड़ेंगे, इसके बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। चलिए, जो इस चैनल से पहली बार जुड़े हुए हैं वो लाल कलर का सब्सक्राइबर का बटन अवश्य दबा लें तथा बेल आइकन भी दबा लें, जिससे हर तरह के इस वीडियो का नोटिफिकेशन शीघ्र आप लोगों के पास पहुंचे तथा इसे इतना शेयर करें कि हर भारतीय को इसकी जानकारी हो सके और हर भारतीय एकजुट होकर भ्रष्टाचार के खिलाफ लड़ सके तथा एक लाइक अवश्य कर देंगे। चलिए, मैं आप लोगों को मानवाधिकार आयोग में हो रहे भ्रष्टाचार का किस प्रकार खुलासा rti ke tahat हुआ है, इसके बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। आप लोग देख रहे हैं बिहार मानवाधिकार आयोग का यह प्रथम अपीलीय पदाधिकारी सह पुलिस अधीक्षक का यह आदेश प्राप्त हुआ है, इसे आप लोग ध्यानपूर्वक देखेंगे। 25/7/2022 का यह आदेश है। इसमें कहा गया है कि आवेदक एवं लोक सूचना पदाधिकारी उपस्थित। लोक सूचना पदाधिकारी द्वारा सुनवाई के दौरान बताया गया कि आवेदक को वाद संख्या इतना में संधारित सूचना आयोग के पत्रांक इतना द्वारा उपलब्ध करा दिया गया है। यहाँ डेट अवश्य देखेंगे आप लोग, यह 9/3/2022 को ही उपलब्ध करा दिया गया है। ये आदेश में लिखते हैं, आवेदक द्वारा इसकी स्वीकारोक्ति की गई तथा ये उपलब्ध कराई गई सूचना से संतुष्ट हैं। अतः इस अपील अभ्यावेदन को निरस्त मानते हुए बाद की कार्रवाई समाप्त की जाती है। अब मैं आप लोगों को इसकी सच्चाई के बारे में बताने जा रहा हूँ। सच्चाई यह है कि मैंने एक rti मानवाधिकार को पहले लगाई थी, जिसका जवाब उन्होंने जो संधारित कागजात था उन्होंने दिया था, उसमें कुछ त्रुटि थी, जिसके कारण मैंने पुनः एक rti बिहार राज्य मानवाधिकार आयोग के लोक सूचना पदाधिकारी को लगाई थी। आप लोग डेट का ध्यान रखेंगे कि यह कब का मैंने rti लगाई थी। देखिए, यह बिहार राज्य मानवाधिकार आयोग का है। यह मैंने पाँच पाँच दो हज़ार बाईस को rti लगाई थी और ये लिख रहे हैं कि आपको सूचना नौ तीन दो हज़ार बाईस को ही दे दी गई है। अब सवाल यह है कि कौन सी सूचना दी गई है, इस पर ध्यान देना है। तो आप लोग अवश्य देखें, पाँच पाँच दो हज़ार बाईस को मैंने rti लगाई थी, जिसमें वांछित सूचना मुझे प्रदान नहीं की गई थी तथा मुझे अठारह रुपये का शुल्क की मांग किया गया था। इसके खिलाफ मैंने प्रथम अपील कब दायर की, आप लोग देख लें इसका भी डेट। मैंने सत्ताईस छः दो हज़ार बाईस को प्रथम अपील दायर की और ये हमारे मानवाधिकार बिहार राज्य मानवाधिकार आयोग के पुलिस अधीक्षक द्वारा यह आदेश पारित किया गया है, कब, पच्चीस सात दो हज़ार बाईस को, कि आपको सूचना नौ तीन दो हज़ार बाईस को ही प्रदान कर दी गई है। यह रियत सच्चाई यह है कि यह दूसरी सूचना थी। यह मैंने इसके द्वारा जो सूचना मांगी थी यह दूसरी सूचना थी। मैंने पुनः जो सूचना मांगी वह दूसरी सूचना थी। इसको दबाने के लिए भ्रष्टाचार का उजागर ना हो, इसको दबाने के लिए ऐसा पुलिस अधीक्षक के द्वारा किया गया। मानवाधिकार आयोग में भी आयोग का एक पुलिस अधीक्षक होता है, जिन्हें एसपी कहते हैं हम लोग। इन बड़े-बड़े अधिकारी भी इस तरह भ्रष्टाचार को दबाने का काम किया करते हैं, क्योंकि ये लोग खुद भ्रष्टाचार में सम्मिलित होते हैं। जनता के टैक्स के रुपये केवल ये लोग खाते हैं और मनमानी करते हैं। इसलिए भ्रष्टाचार के खिलाफ यदि हम लोग जनता एकजुट होकर नहीं लड़ेंगे तो किसी भी आयोग में जाएंगे, किसी भी न्यायालय में जाएंगे तो वहाँ हम लोगों को निराशा हाथ लगेगी। लेकिन जब हम भारतीय एकजुट होकर, हम सभी नागरिक एकजुट होकर एक साथ यदि आवाज़ उठाएंगे तो कोई भी आयोग हो, चाहे कोई भी न्यायालय हो या कोई भी पदाधिकारी हो, उनको हम लोग कानून के घेरे में अवश्य ला सकते हैं और हमें न्याय अवश्य मिलेगी। आप लोग ठीक से समझ गए होंगे कि किस प्रकार ये लोग भ्रष्टाचार करते हैं और भ्रष्टाचारियों को ही दबाने का प्रयास किया जाता है, उसको बचाने का प्रयास किया जाता है। सच्चाई यह है कि मैंने मानवाधिकार आयोग में एक शिकायत बात थाना के खिलाफ किया था, जिसमें ये जो प्रथम अपीलीय पदाधिकारी सह पुलिस अधीक्षक हैं, इन्हें भी जांच समिति का सदस्य बनाया गया था और इनके समक्ष थाने अध्यक्ष को भी बुलाया गया था। लेकिन पुलिस अधीक्षक महोदय ने मानवाधिकार के थाना को ना तो उपस्थित किए, ना ही उनका बयान दिए और मनमानी ढंग से जांच समिति का सदस्य होते हुए भी मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष को के समक्ष रिपोर्ट दर्ज किए। उसी रिपोर्ट की मैंने मांग की थी कि थाना अध्यक्ष कब और किस तरह उपस्थित हुआ आयोग में और उन्होंने जो बयान दिया था उसकी प्रमाणित छाया प्रति दी जाए। लेकिन इसमें पुलिस अधीक्षक मानवाधिकार भी कहीं न कहीं विफल हुए, इसलिए वे अपने भ्रष्टाचार को, अपने गलतियों को छिपाने के लिए ऐसा कर रहे हैं। यदि आप लोगों के साथ भी ऐसा होता है तो इनके खिलाफ भी आप सूचना आयोग में या जहां भी आप सक्षम हो या हाई कोर्ट में इसकी शिकायत अवश्य करें, जिससे हम आम जनता को एक शक्ति मिले, एकजुट होकर काम करने का अनुभव एक दूसरे को अवश्य शेयर करें तथा अपने यहाँ हो रहे भ्रष्टाचार से भारत को मुक्त अवश्य कराने का प्रयास करें। जो इस चैनल से संतुष्ट हैं वो अवश्य सब्सक्राइब कर लें तथा अधिक से अधिक इसे शेयर करेंगे, जिससे हर भारतीय एकजुट होकर हम लोगों का साथ दे सके तथा भ्रष्टाचार के खिलाफ लड़ सके। जय हिंद।